हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। तो चलिए आज देखते हैं आज हम क्या बनाने वाले हैं। तो मैंने एक कढ़ाई ली, कढ़ाई में सरसों का तेल लिया और उसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। जब हमारा जीरा अच्छे से तड़क जाए, इसे तड़कने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो हम डालेंगे हींग। हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और हाजमे के लिए अच्छी भी होती है। तो हींग हर सब्जी में थोड़ी बहुत डाला करें, बहुत ही अच्छी होती है हेल्थ के लिए। और जैसे हमारी हींग भुनती है, हम इसमें डालेंगे सौंफ और सौंफ को भी अच्छे से तड़कने देंगे। हम इसमें लहसुन प्याज का बिल्कुल भी यूज नहीं कर रहे हैं, हम बिना लहसुन प्याज की एकदम भंडारा जैसी सब्जी बनाएंगे। और थोड़ी सी हम डालेंगे इसके अंदर अजवाइन। मैंने ये बहुत ही कम मसाला यूज किया है क्योंकि मैं आम का अचार यूज करने वाली, उसमें सारे मसाले हैं। और यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और हल्दी पाउडर को भुनना बहुत ज़रूरी होता है। और साथ ही धनिया पाउडर नहीं, उसमें थोड़ा सा कच्चापन आता है। और साथ ही हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च। आप लाल मिर्च को ज़्यादा या कम कर सकते हैं, मैंने आधी चम्मच यूज किया है। और जैसे हमारा मसाला भुनता है, मैंने लिया है पीला कद्दू, पेठा भी बोलते हैं इसे, पम्पकिन। इसका छिलका मैंने उतार लिया है क्योंकि बहुत ही टाइट होता है और इसको कढ़ाई में डाल दिया और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो अच्छे से हमारे कद्दू के अंदर मिक्स हो जाए। और ये जो पीला कद्दू होता है इसकी बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है। भंडारे में आप देखते हो इस तरह पीले कद्दू की सब्जी खाने को मिलती है और बड़ा ही मज़ा आ जाता है इसे खा के। और यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और पीले कद्दू का हलवा, पीला कद्दू देख के मुझे याद आ गया, इसका हलवा बड़ा टेस्टी बनता है, सच में एक नंबर का हलवा बन के तैयार होता है। आप कभी ट्राई कीजिए। मैंने इसकी रेसिपी पीले कद्दू के, पीले पेठे की हलवे की वीडियो अपने चैनल पे डाल रखे हैं, आप जाके देख सकते हैं। तो इसे भी हम अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। और आप अपनी गैस की फ्लेम को रखें लो पे, क्योंकि जितनी मंदी गैस पे खाना बनता है उतनी जल्दी बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अब हम इसे ढक के छोड़ देंगे लो फ्लेम पे और इसे अच्छे से पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे। इसे अगर आप इस तरह से खाना बनाते हैं ढक के लो फ्लेम पे तो आपका खाना बहुत जल्दी बनता है और साथ ही आप अपने किचन के बाकी काम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक बार बीच में चला देंगे और देखेंगे हमारा कद्दू कितना पक चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच से सात मिनट में हमारा कद्दू आधा कुक हो चुका है। तो हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब जो मेन सामान है वो हम इसके अंदर डालेंगे, जिससे जो इसका रियल फ्लेवर है वो आता है। अब हम इसके अंदर एक आमी के हिसाब से इसके अंदर आम का अचार डाल देंगे। इससे है ना इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। यदि आपके पास कच्ची आमी है तो आप उसे जब आप कद्दू डालते हैं तब डालें, लेकिन जब आप आम का अचार यूज कर रहे हैं तो आप जब आपके आधे पेठा कुक हो जाए तब इसके अंदर डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। और यहाँ पर मैंने लिया है गुड़। जी हाँ, आप यहाँ पे गुड़ का ही यूज कीजिए। जो टेस्ट गुड़ से आता है वो चीनी में कभी भी नहीं आएगा। तो यहाँ पे ये छोटी छोटी दो पेड़ी थी, मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से ले ली है। आपको जितना मीठा ज़्यादा या कम चाहिए आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े कर लिए, बिल्कुल बारीक इन्हें नहीं किया है क्योंकि हमारी सब्ज़ी अभी बन रही है। जैसे सब्ज़ी बनेगी हमारा गुड़ पिघल के अच्छे से सब्ज़ी के अंदर इसका फ्लेवर आ जाएगा, इसकी मिठास आ जाएगी। और बस हमें फिर से ढक के इसे छोड़ देना है। और साथ ही मैं थोड़ा सा आमचूर पाउडर इसके अंदर डाल रही हूँ क्योंकि हमारे जो आम का अचार है वो मसाले में थोड़े कम खटास हो जाती है और थोड़ा सा गरम मसाला मैंने यहाँ पे डाला है। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपके पास यदि सूखी खटाई नहीं है आम की तो आप इसकी जगह नींबू का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आप खट्टी मीठी सब्जी बना रहे हैं भंडारा जैसी तो आपको खटास को और मिठास को बैलेंस करना पड़ेगा, तभी आपकी सब्जी भंडारे जैसी बनेगी। और मैंने यहाँ पे ज़्यादा मसाला यूज नहीं किया है क्योंकि हमारे आम के अचार में बहुत सारा मसाला है जो आम के अचार में डलते हैं। आई होप आपको हमारी ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। और कमेंट में ज़रूर बताएं कौन कौन इस तरह से ये सब्जी बनाता है और कैसी आपकी सब्जी बनती है। और हमारी सब्जी यहाँ पे बनके तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और सॉरी लाइट के लिए मैं आपको थोड़ी माफ़ी मांगना चाहूँगी क्योंकि मेरे फ़ोन में आधी बार लाइट चलती है। Thank you for watching.